ATM का कलोन बनाकर लोगों के खादे से रुपई निकालने वाले राश्ट्री सितर गिरों का जबलपूर पुलिस ने खुलासा करते हुए एक आर उपी को ग्रफ्तार किया है पुलिस ने प्रतापगड निवासी एक युवग को ग्रफ्तार किया है जबकी 6 आरोपी अभी भी फरार है पुलिस के मुताबिक अधारताल निवासी 4 जनवरी 2020 को जुनारदन सिंग ठाकुर लिखित शुकायत की गई थी 26 अगस्त 2019 को साड़े 11 बुजे अधारताल के PNB ATM जब रुपए निकाल रहा था था भी एक लगा ATM के अंदर आया और बाजू वाले ATM के पास खड़ा होकर गौर से देखने लगा कुछ देर बाद उसकी मदद की बात कर ATM ले लेता है बाद में जब रुपए नहीं निकलते तो ATM वापस कर देता है अगले दिन जनारदन को मेसेज आता है कि उसके खादे से 20,000, 5,000, 20,000, 5,000, कुल 50,000 रुपए निकाल लिए जाने का मेसेज आता है इसी तरहे 5 जनवरी 2020 को विकरांद शर्मा ने पुलिस को लिखज शकायत की थी कि उसके पिता राजेंद्र कुमार शर्मा का अधारताल स्थित SBI बैंक में अकाउंट है उसके पिता इंदौर गए हुए थे जहां से पिता ने दिनांग 26 दिसंबर 2019 को फोन कर बताया कि उनके मोबाइल में अकाउंट से 26,000 रुपए निकल ने का मेसेज आया है संदिग्द लोगों की शुकायत के बाद S.P. ने आरोफियों को ग्रफतार करने टीम गशित की गशित टीम के द्वारा संदिग्दों की फोटेज प्राप्त किये गए और अधारताल पनागर शेतर में फोटेज के अधार पर पतासाजी की जा रही थी यसी दौरान पतासाजी के विश्वस्निय मुग्वीर से सुचना मिली के पनागर में एक स्विफ्ट कार जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर MH03BC9998 है पांच्छे लोग जो बाहर के रहने वाले हैं संदिग्द लोग खड़े हुए हैं सुचना पर तकाल टीम के द्वारा दबिश दी गई मुग्वीर के बताये नंबर की कार में एक व्यक्ति बैठा हुआ मिला जिसने पूस्ताच के अधार पर अब्दुल कलाम निवासी सग्रा सुन्दरपुर थाना लालगंच अजहरा जिला प्रताबगड उत्तरप्रदेश बताया जारा है पुलिस ने कार की तलाशी ली तो कार में एक लैपटॉप, ATM, स्वाइप मशीन, 32 ATM, कार, दो मुबाइल रखे हुए मिले संदे होने पर अब्दुल कलाम को थाना अधारता लाया गया और सगन पूस्ताच की गई है जो अपने साती आरिफ खान, ओम प्रिकाश जैस्वाल, सयद खान, और शेहजाद जाहिद अली, वसीम नसरिद्वीन, सभी निवासी, जिला जिला प्रताबगड के साथ मिलकर ATM का क्लोन तयार कर क्लोन किये गए, ATM से रुपे निकालना स्विकार किया है उन्होंने उनके ATM को क्लोन किया और उनका पैसा निकाल लिया, यह दो बारदात हुई है जिसमें हमने मुगत्मा दर्ज किया है और एक आरुपी अब्दुलकराम को अरस्च किया है यह सुंदरपुर ठाना लालगंज प्रताबगर का रहने वाला है, इनकी पूरी गैंग है और यह पुरा का पुरा गाहूं इसी काम को करता है इनकी जो एकोनोमी है, इनका जो जिनको बारदन का साधन है वो ATM क्लोनिंग है इनके पास से एक लैपटॉप मिला है, एक स्कामर मिला है, इस कामर के मारफ़त ही एक टूनिंग करते हैं एक चार्जर, 32 पुराने ATM मिले हैं, दो मुबाइल और एक सिर्फ डिजायर कार मिला है इनके पास से नगदी पैसा भी मिला है, अब हम इनसे पूस्टाच कर रहे हैं हमें विस्वास है कि कुर्वतर के कई जिलों में इन्होंने इस तरह की वारदाब किये हैं पालाखाट, डिडोरी, उमरिया, इन जगों पे भी इन्होंने वारदाब किये सारी सिकायते हम मंगमाएंगे और साइबर फॉरिंसी की मदद से हम बता करने का प्रयास करेंगे कि कहां-कहां इनका इन्वाल्मेंट रहा है और जो छे लोग और हैं, इनको पकड़ने के लिए टीम हम जल्दी रवाना करेंगे और जल्दी इसकी तह तक जाएंगे कि बैंक का कोई व्यक्ति तो इनसे नहीं मिला है इनके पास बहुत से एटिम मिले हैं जो नए हैं जो जिस पे किसी भी तरीके की चीजें दर्ज नहीं है जो डिजिटल चीजें होती हैं वो दर्ज नहीं है लोग तो इसमें इनकी मदद कर रही हैं यह सारी चीजें हमारी विवेचना का अहम हिस्सा रहेगा और हम यह प्रयास करेंगे कि क्लोनिक जैसी चीजें आम सहरी के साथ जबलपुर के वासित के साथ नहीं है